ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशदियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। नो दुरगा के नो रोपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। आईरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती हैं। आईरवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुरगा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करने चाहिए। सम्पूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप हैं। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं, वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे। तो सम्बंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। स्ष्टम स्वरूप का त्याइनी यानि मोयया। नवदुर्गा का छठा रोप का त्याइनी है। इसे आयरुवेद में कई नामों से जाना जाता है। जैसे अंबा, अंबालिका, अंभिका, इसके अलावा इसे मोयया अर्थात माचिका भी कहते हैं। ये कफ, पित, अधिक विकार, एवं कंट के रोग का नाश करती है। इससे पीडित रोगी को इसका सेवन और मा का त्याइनी की आराधना करनी चाहिए। आमा यानि सफेद हल्दी अनेक रोगों की आउशदी है आमा हल्दी। आमा हल्दी पीली हल्दी की तरह ही फायदेबंद है। आमा हल्दी के पेड भी हल्दी के तरह होते हैं। दोनों में अंतर सिर्फ इतना है कि आमा हल्दी के पत्ते लंबे और नुकीले होते हैं। और आमा हल्दी की कांट बड़ी और भीतर से लाल होती है। लेकिन साधारण यानि पीली हल्दी की गांट छोटी और पीली होती है सफेद या आमा हल्दी ठंडी, पित, शामक, गैस भगाने वाली, पाचन को दुरुस्त करने वाली, भूग बढ़ाने वाली, पत्री को तोडने वाली, यूरीन की रुकावट को दूर करने वाली होती है सुगंदित होने के कारण इसे चटनियाद बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है और हाँ, अगर आप चाहें, तो इसे काट कर सिर्फ नमक के पानी में रखकर भी खा सकते हैं अगर आपको गैस की समझ से आ है, तो ये आपके लिए बहुत ही फायदेमत है हम आपको बता दें कि सफेध हल्दी के सेवन से आप पेट की गैस से निजात पा सकते हैं यही नहीं, इसे खाने से अपच, एठन, भूग ना लगना पेट में कीडे, पेट फूलना, अनियमित, मलत्याग और अलसर जैसी बिमारियां भी ठीक होती है सफेध हल्दी की जड़ को पेट में बन रही एसीडीटी को खत्म करने में भी कारगर माना गया है और इसलिए यह पेट के अलसर को भी होने से रोकती है सफेध हल्दी में सूजन, घाव और तोचा रोग का इलाज करने में भी लाप मिलता है सफेध हल्दी में किसी भी तरह के infection को रोपने की ख्रमता होती है जैसी कि अगर किसी वेक्टि को बुखार हो रहा है तो उसे सफेध हल्दी खिलाएं इससे उसका बुखार उतर जाता है सफेध हल्दी शुगर वाले लोगों के लिए भी फायदेमन है सफे धल्दी खाने से ब्लड शुगर का लेवल कम होता है अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की और बताएंगे आपको मा काल रात्र की औशधिया महत्तु के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरूद है कि अभी सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के